अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी ने बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले चानती सरुप जी बाबा साहब के बारे में मीडिया बहुत सारी बाते हमेशा चुपा जाता है तो वो कौन से बाते हैं हम आपसे जानना चाहेंगे जो मीडिया बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अमीडगर के बारे में चुपा जाता है उसके बारे में बताएं देखे असलिय तो यह है कि किसी भी आंदोलन का एक तो उपरी आवरण होता है एक उसके सिद्धानत होते हैं जिस पर वो महापुरुष इस्टेंड करता है बाबा साहिब डांक टंबेट करके इस्टेचू में माला डालना उनके चित्रों को अपने इस्तमाल करना उस पर फूल चड़ाना ये एक आम चलन बन गया है भारत वर्ष का मगर असली बाबा साहब तो बहुत मजबूत है ना असली बाबा साहब तो इनसे हजम भी नहीं होंगे ये बाबा साहब डांक टंबेट करको जो आज गले लगा रहे हैं उनका इसका मतलब ये बिलकुल नहीं है कि वो बाबा साहब डांक टंबेट करके विचारों से सहमत हैं या उनके एजंडे पर काम कर रहे हैं यह बास समझने की जरूरत है कि यह जब ठगा जाता है किसी को तो ठगने के बहुत सारे तरीके हैं एक प्रोफेसर जगना तो पाध्याय हुए हैं बी एचू के प्रोफेसर थे यद्पी वो ब्रहमन थे मगर बाबा साहिब डांक टम बेट करके अनुयाई थे बहुत धरम के बहुत अच्छे अभ्यासक थे अनुयाई थे उन्होंने एक बार कहा कि आप यह मसमझना कि इस देश में बोध्धों का कतल हुआ विक्कों की गर्दने काटी विश्विद्यालों में आग लगाई उसी वज़े से आप समाप्त हो गए ना एक जो सबसे बड़ी उनकी नीती थी बोध्धरम को समाप्त करने की वो क्या थी प्रैमा लिंगन प्रैमा लिंगन किसको कहते हैं औरे बोध और हिंदू भाई भाई आओ भाई आओ भाई कर दिया खतम ये प्रैमा लिंगन बाबा साहिब डांक टमबर के साथ अब चल रहा है क्या चल रहा है बाबा साहिब आपकी फोटू को माला और आपके विचार पे ताला माला आप देख रहे ना इनके सारे मंच में बावस आपके फोटू मिलेंगे फोटू मिलेंगे और जो उनकी विचार धारा है उसका क्या हो रहा है जो बावस आपका एक समगर वांग में है जो अमबेटकर फार्मडेशन स किसके अंडर है बीजेपी सरकार के अंडर है बंबई में उसका मैन ओफिस है एजुकेशन मिनिश्री महाराष्टा सरकार वो किसके अंडर है वो बीजेपी की सरकार के अंडर है दोनों में इतना सुर्ताल एक है कि दोनों ही बाबा साब का अनुवाद नहीं छाप रहे वो अं बाबा साहिब डांक ट्रम बेटकर का विचार क्या पाकिस्तान की पक्ष में है नहीं तो फिर क्या दिक्कत है कारण यह है कि इसे देश की शाषक जाते हैं इसे देश के 85 परतिशत लोगों को तबाह और खतम करना चाहते हैं और बाबा साहिब डांक ट्रम बेटकर का विचार बाबा साहिब डांक टम बेट करका साहित है उस 85 परतिशत आबादी को संबान जनक तरीके से अधिकार पूर्ण तरीके से इस्थापित करना चाते हैं सैधान्तिक मतभेद है कि वो हमारे अधिकारों पर डांका डालना चाते हैं बाबा साहब इनके अधिकारों की रक्षा करना चाते हैं, उनको वास्तों में वो अधिकार परदान करना चाते हैं, ये तो जिस तरीके से एक जानवर को दिखा दिखा करके उसको लिभाते हैं, मास का टुकड़ा दिखा दिखा के उससे सरकस में काम कराते हैं, और बाद में उसको ठग लेते हैं, ऐसे ही हमारे साथ इनका चल रहा है, बाबा साहिब डांक ट्रम बेटकर को तो ये हजम करी नहीं सकते, बाबा साहिब डांक ट्रम बेटकर तो एक ज्वाला मुखी है, विचारों की ज्वाला मुखी है, बाबा साहिब डांक ट्रम बेटकर का विचार जो पृष्ण का मुकाबला ना कर सके बाबा साब के गुरू थे भगवान बुद भगवान बुद कहते हैं कोई बात इसलिए भी मतमाना अगर जो मैं कहता हूँ ये क्या कहते हैं जो हमारी बात नहीं मानेगा वो देश द्रोही जो हमारी बात नहीं बानेगा वो राश्द रोई तो बाबा साहब का और इनका जो सोच है बिलकुल कंट्रास्ट है बाबा साहब इस देश के जमीन में धसे लोगों को जिनों ने इनको धांस दिया उसको उपर उठाना चाते हैं और ये लोग जहां से दे दे करके सवजबाग दिखा दिखा करके हमारे लोगों को रसा तल में पहुचाना चाते हैं तो दोनों में बड़ा अंतर है जो दो विचार दा रहे हैं जो यहां का मीडिया है बाबा साहब डांक ट्रमबेट करकी अभी एक लालू जी ने एक बात कही थी मोधी जी से कि मोधी जी अगर बाबा साहब डांक ट्रमबेट करका इतना ही संबान करते हैं तो उनकी एक किताब है एनिलेशन आफ कास्ट आप उसको बीएक के कोर्स में लगा दीजिए ना ये बात हम भी कह रहे हैं बाबा साहब डांक ट्रमबेट कर का लिटेचर आप सिलेबस में क्यों नहीं लगाते हैं बाबा साहब डांक ट्रमबेट कर की किताबें आप सारी लाइबरियों में क्यों नहीं पहुंचाते हैं उल्टा हो क्या रहा है कि बाबा साहिब डांक टम बेटकर कि वोल्यूम्स जो सारी लाइबरेरियों में गए थे अब एक विशेश शड़न्त के तहत उनको हटाया जा रहा है उनको निकाला जा रहा है और कह दिया जाता है कि वो तो इश्यू हो गए वापिस नहीं आ रहे हैं हाओ समय परकाशन की किताबें जो हम छापते हैं क्योंकि वो इस देस के झो मूल निवासी हैं जो इस देस के धरती पुत्र हैं उनके जीवन में परकाश लाने के लिए लिखी जाती हैं इसलिए इस भारत वर्श में लाइबरेरी के लिए हमारी किताबों की खरीद पर आग भक्त बना के रखना चाते हैं कैसा भक्त जो हर वक्त उन्हीं का चरण बंदन करता रहा है उन्हीं की जैजकार करता रहा है और अधिकार मांगे नहीं बाबा साथ कहते हैं कि इस देश की धंधरती में हमारा बराबर का हिस्सा है जिसकी जितनी संक्या भारी उसकी उतनी भाग इसलिए बाबा साहिब डांक टम बेटकर का फोटो दिखाते रहो और पीशे से बाबा साहिब डांक टम बेटकर की मूरते धड़ादर धड़ादर तोड़ते रहो यह इनका चरित्र है हम सब समझते हैं अब मुझे नहीं पता यह समझते हैं या नहीं समझते हैं अब आगे य बाबा साहिब डांक टम बेटकर के विचार के अनुकूल सरकार नहीं है बाबा साहिब डांक टम बेटकर के विचार के अनुसार यहां की राजनीति नहीं है यहां की कारेपाली का नहीं है यहां का मीडिया नहीं है और फिर भी अगर उनकी विचारधारा सर चड़कर बोल रह इनके काबू आने वाले नहीं है यहाँ इस बाहने से बाबा साहब की उपेक्षा करने के बाहने से अपनी चरितर का परिछे जरूर दे रहे हैं इतना अंतर है आप थे हमारे सा शांती शरूर बात जी जिनोंने बताया कि मीडिया जो है जो में इस्टीम है वो बाबा साहब की इन बातों को नहीं दिखाता है और जो समास तक नहीं पहुंच पाती है बाबा साहब की वो सारी बातें जो समास तक पहुँचनी चाहिए आपने हमें समय दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्य बाद जाके